Hello everyone, welcome to logic pathshala channel. आज का टॉपिक रहेगा awards and honours 2022। इसका पार्ट टू हम करने जा रहे हैं। पार्ट वन इसका आ चुका है। आज वाले टॉपिक को हम ट्रिक्स के माध्यम से करेंगे क्योंकि कुछ बच्चों की डिमांड आई है कि मैम आप ट्रिक्स के साथ हमें ये याद करवाएँ। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. तो पहला क्वेश्चन क्या है? Who won a Grammy award for a colourful world in the best children's album category? तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है फाल्गुनी शाह ने। तो इन्हें किस में मिला है? A colourful world in the best children album category के लिए इन्हें ग्रैमी अवार्ड दिया गया है। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो इसे आप याद रख सकते हैं कि जो बच्चे होते हैं उन्हें क्या प, क्या पसंद है? फल पसंद होते हैं। या फिर आप इसे याद कर सकते हैं कलरफुल। तो जो फल हैं ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के होते हैं, तो आप इसे ऐसे भी याद रख सकते हैं। Next question is who won Saraswati Samman 2021? तो सरस्वती सम्मान 2021 किसने जीता है? तो ये किन्होंने जीता है? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A, that is Ramdarsh Mishra. तो इसे हम कैसे याद रखेंगे? तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं कि देखिए जो सरस्वती माता है और यहाँ पे क्या है, राम भगवान जी, तो दोनों भगवान जी आ रहे हैं, तो आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं कि जैसे सरस्वती माता है ये म्यूज़िक की भी है, तो उससे हम क्या करेंगे, मिश्रित मतलब कि मीठा, तो आप इसे ऐसे भी एसोसिएट कर सकते हैं। जो ये रामदर्श मिश्रा हैं इन्हें दिया गया है सरस्वती सम्मान 2021 किसके लिए? क्योंकि इनकी कुछ पोएम्स की कलेक्शंस है जो कि क्या है, मैं तो यहाँ हूँ, तो उसके लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। Now moving to next question. Next question में क्या पूछा गया है? Who won Chameli Devi Jain award 2021? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर क्या रहेगा? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B, that is Arefa Johari. तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो इसे आप कर सकते हैं एसोसिएट, चमेली का तेल होता है ना एक, तो आप करेंगे हरी नाम का एक इंसान है, उसे चमेली का तेल बहुत पसंद है, ठीक है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट करते हैं। तो देखिए जो चमेली चमेली देवी जैन अवार्ड है ये किस लिए दिया जाता है? तो ये जर्नलिज्म की फील्ड में दिया जाता है, ठीक है। Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है? Who won album of the year at Grammy awards? तो ये किन्होंने जीता है?
तो इसका आंसर रहेगा आपका option B that is we are. तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो इसमें पूछा है इन्होंने एल्बम ऑफ द ईयर। तो देखिए अब बात कर रहे हैं पूरे साल की, तो पूरे साल की एल्बम को हम कैसे एसोसिएट कर सकते हैं? वी से, हम सबसे, ठीक है। तो आप एसोसिएट कर सकते हैं कि जो एल्बम ऑफ द ईयर है वे हम सबसे एसोसिएटेड है वी से, ठीक है। Now moving to next question, who won song of the year at Grammy awards? वो थी एल्बम, तो एल्बम को हमने एसोसिएट किया था हम सबके साथ। अब बात कर रहे हैं ये सॉन्ग ऑफ द ईयर की। तो अगर हम सॉन्ग ऑफ द ईयर की बात करें तो ये जीत किसको मिला है? लीव द डोर ओपन। तो देखिए जब भी आप हम कहते हैं ना सॉन्ग सुनते हैं तो जब तक आप क्या करेंगे सॉन्ग्स, सॉन्ग्स को क्या करते हैं हम छोड़ देते हैं, तो हम अच्छे से अपनी स्टडीज़ के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो आप इसको लीव्स के साथ, लीव के साथ एसोसिएट करेंगे सॉन्ग को, ठीक है। Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है? Who won national water award in state category. तो स्टेट कैटेगरी में अगर हम देखें तो नेशनल वाटर अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीता है यूपी ने। तो वेल, अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, ठीक है। तो वहाँ पे लोगों को वह वा-, वह जो पानी है उसका बिल्कुल सही उपयोग करते हैं, इसलिए उन्होंने ये, ये वाला अवार्ड जीता है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। देखिए पॉपुलेशन ज़्यादा होने के बावजूद भी उन्होंने national water award in state category जीता है। वेल, अब हम कुछ और बातें कर लेते हैं वाटर, ये वाटर अवार्ड की। सो, अगर हम डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो best, best district award for the north zone was backed by Muzaffarnagar and Shaheed Bhagat Singh Nagar, ठीक है। तो अगर हम नॉर्थ जोन की बात करें तो उसमें किन्होंने जीता है? तो वह जीता है मुजफ्फरनगर ने और दूसरा शहीद भगत सिंह नगर जो कि पंजाब में है, ठीक है। अगर हम साउथ जोन की बात करें तो साउथ जोन में जीता है तिरुवनंतपुरम, केरला के अंदर आता है, और कड़प्पा जो कि कहाँ पे आता है? आंध्र प्रदेश में। ईस्ट जोन की बात करें तो ये आता है आपका ईस्ट चंपारण बिहार में एंड गोडा झारखंड में। फिर आपका इंदौर जो कि मध्य प्रदेश में है और जो वडोदरा गुजरात में है एंड बांसवाड़ा राजस्थान में, इन्होंने जीता है वेस्ट जोन में। और अगर हम नॉर्थ ईस्ट जोन की बात करें तो उसमें जीता है गोलपरा जो कि असम में है, सियांग अरुणाचल प्रदेश में, तो इन्होंने ये अवार्ड जीते हैं।
Next question is which Indian actress has been named in Times 100 Impact Award? तो ये किन्होंने जीता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B that is Deepika Padukone. इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो देखिए, हमारी ज़िंदगी में अगर इम्पैक्ट है ना, इम्पैक्ट है, और ये क्या है, अगर किसी का डीप इम्पैक्ट पड़े तो हम उसे याद रखते हैं। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। दीपिका से लेंगे आप डीप और इम्पैक्ट मतलब प्रभाव पड़ना किसी का, ठीक है। Now next question is who is the first African to win Pritzker Architecture Prize 2022? तो ये किन्होंने जीता है? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो वेल, ये जीता है, इसका आंसर रहेगा आपका option D that is Francis Kere. तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो इसे आप याद रख सकते हैं, देखिए प्रिट्जकर से लेंगे आप प्रीत। अगर हम किसी के साथ हमारी प्रीत हो, मतलब किसी के साथ अगर हमारा प्यार हो, हमारा फ्रेंड हो, हमारे पेरेंट्स हो, कोई भी हो, तो उनके साथ हम क्या होते हैं, फ्रैंक होते हैं। तो इसे आप ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। देखिए जो प्रिट्जकर प्राइज़ है ये इस्टेब्लिश किया था किन्होंने, हयात फाउंडेशन ने 1979 में। और जो ये प्रिट्जकर प्राइज़ दिया जाता है ये किनको दिया जाता है? तो ये बेसिकली आर्किटेक्ट्स को दिया जाता है। Now moving to next question, who won Sportsman of the Year award at Sports Aces 2022? तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है नीरज चोपड़ा ने। जो नीरज चोपड़ा है ये कौन सी गेम के साथ एसोसिएट करते हैं? तो ये करते हैं जैवलिन थ्रो के साथ। और इन इन्होंने अभी-अभी हमारे देश के लिए गोल्ड मेडल जीता है, जो कि हमारे समर ओलंपिक्स में। Next question is who was given sports icon award by Maldives government? तो किन्हें दिया गया है? तो ये दिया गया है, इसका आंसर रहेगा आपका option C that is Suresh Raina ji को। Now moving to next question, who won Miss World 2021? तो ये किन्होंने जीता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B that is Carolina. तो इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? तो देखिए इसे आप याद कर सकते हैं, कैरोलिना से आप लेंगे कार, ठीक है, कार हम लेंगे ये वाली, ठीक है, यहाँ पे के ए आर है, हम लेंगे कार सी ए आर। तो इन्होंने, हम इसको ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं कि इन्होंने पूरे वर्ल्ड का चक्कर किस में लगाया है, कार में, तो इसलिए ये मिस वर्ल्ड बन गई है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who won Stockholm Water Prize 2022? तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है Option A that is Wilfried Broodsaert. तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? तो देखिए यहाँ से हम लेंगे होम, ठीक है। हर किसी के होम में क्या होता है? वाटर होता है, लेकिन वाटर के अंदर कोई भी चीज़ फ्राई नहीं होती, ठीक है। तो विल फ्राइड से लेंगे हम यहाँ से फ्राई, तो हम इसे ऐसे एसोसिएट कर लेंगे। Next question is who won India's most trusted public sector company award. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है कोल इंडिया ने। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए जो कोल का है वो कोयले का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, तो हमें कोयले के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट रखना पड़ता है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। Now moving to next question, who won Netaji award 2022। तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है शिंजो एबे ने। तो जो शिंजो एबे है ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, कहाँ के? जापान के। फॉर्मर मतलब जो पहले थे। अभी एट प्रेजेंट जो जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं वे कौन हैं? तो वे हैं फ्यूमियो कुशिंदे, ठीक है। Next question is who won International Association of Working Women award. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है सुष्मिता सेन जी ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is who won one million dollar Genesis prize for COVID nineteen vaccine. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है एल्बर्ट बोरेला ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is who won Mrs World 2022। अब बात कर रहे हैं मिसेस वर्ल्ड की। तो जो हमने पहले करा था, ये देखिए मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, तो वे था मिस वर्ल्ड। और जो अब हम क्वेश्चन कर रहे हैं इसमें क्या पूछा गया है? इसमें पूछा गया है मिसेस वर्ल्ड। तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है शेलिन फोर्ड ने। तो इसमें भी इसे हम कैसे एसोसिएट कर सकते हैं? तो मिसेस की बात करें तो इसे आप याद कर सकते हैं कि इन्होंने इन्होंने भी चक्कर लगाया है पूरे वर्ल्ड का, किसमें? फोर्ड में, ठीक है। तो आप इसे एसोसिएट कर सकते हैं, या फिर आप इसे एसोसिएट कर सकते हैं कि ये मिसेस वर्ल्ड बनने के बाद हर चीज़ को क्या कर सकती हैं? अफोर्ड कर सकती हैं। Now next question is who was first runner up in Mrs World 2022। तो ये कौन है? तो ये बनी है देवंजलि कम कमस्त्रा। तो इन्हें हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए जो रनर अप होती हैं उनके उन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं, तो इसलिए इन्हें रनर अप बना दिया गया है। या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि ये जो रनर अप बनी है ये बिल्कुल भी जलती नहीं थी, ठीक है। यहाँ से आप जली से ले सकते हैं।
Next question is who won best national costume award at Mrs World 2022 pageant. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है नवदीप कौर ने। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो देखिए इसमें बात की गई है कॉस्ट्यूम्स की। तो इन्होंने जो कॉस्ट्यूम्स बनाए थे उनके अंदर इन्होंने बहुत ज़्यादा दीप लगाए थे, ठीक है। Next question is who received knighthood from Prince William, the Duke of Cambridge at Windsor Castle for his service towards the game of cricket? तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है कैप्टन क्लाइव लॉयड ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is who won twelfth Bharat Ratna doctor Ambedkar award 2022। तो डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड किन्हें मिला है? तो ये मिला है हर्षाली मल्होत्रा को। तो इन्हें हम कैसे याद कर सकते हैं? तो इसे आप याद रख सकते हैं कि डॉक्टर, जैसे जो डॉक्टर होते हैं उनके अंदर बहुत सा हर्ष होता है, मतलब वो हमेशा हैप्पी रहते हैं, ठीक है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who won international craft award 2021। तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है Kerala arts and craft village organisation ने। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is who won Golden Globe award 2022 for best film category drama. तो अब इन्होंने बात की गई है बेस्ट फिल्म कौन सी कैटेगरी वाली, ड्रामा कैटेगरी वाली में किन्होंने गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीता है। तो वह किन्होंने जीता है? तो इसका आंसर रहेगा option A, that is the power of dog. इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो इसे आप याद कर सकते हैं कि जो डॉग्स हैं वह बहुत ड्रामा करते हैं। Next question is who won Golden Globe award 2022 for best film category comedy. तो पहले जो हमने किया था वे क्या किया था, वे था ड्रामा। अब बात कर रहे हैं कौन सी कैटेगरी की, कॉमेडी की। तो ये जीता है किसने, वेस्ट साइड स्टोरी ने, ठीक है। तो देखिए हर स्टोरी में कोई ना कोई कॉमेडी ज़रूर होती है, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who won ICMR national award doctor Subhash Mukherjee award. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है सतीश अडीगा ने। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो इसे आप याद कर सकते हैं कि जो डॉक्टर सुभाष मुखर्जी, आप एसोसिएट करें कि जो डॉक्टर सुबह सुबह उठते हैं वे क्या कहते हैं कि आप सत्य बोलें, ठीक है। और जो हमने पहले किया था डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड किन्होंने जीता था, तो वे जीता था हर्षाली मल्होत्रा ने। Next question is who won UiPath automation excellence award 2021। तो ये किसने जीता है? तो ये जीता है साउथ इंडियन बैंक ने। तो इसे हम कैसे एसोसिएट कर सकते हैं? देखिए जो साउथ इंडियन लोग होते हैं इन्हें अपना पाथ हमेशा क्लियर रहता है कि हमने अपने आगे क्या-क्या चीज़ें करनी है। या फिर आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं, कैसे याद रख सकते हैं कि जो साउथ वाले लोग होते हैं ये हर चीज़ में एक्सीलेंट करते हैं, ठीक है, एक्सेल करते हैं।
Next question is who gets first ever Guinness World Record in numerology. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये किनका नाम आया है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में? तो ये आया है जेसी चौधरी का। तो ये क्या है, न्यूमरोलॉजी में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने हासिल किया है? तो वे किया है जेसी चौधरी ने। Next question is who won posthumously Mumbai Press Club's Red Ink Award 2020। तो पोस्टह्यूमसली का मतलब क्या होता है? आफ्टर डेथ। तो ये किन्होंने किनको किन्होंने किनको मिला है? तो ये मिला है दानिश सिद्दीकी को। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है। और जो रेड इंक अवार्ड दिया जाता है ये किस में दिया जाता है? तो ये भी दिया जाता है जर्नलिज्म की फील्ड में, ठीक है। Next question is who won Mother Teresa Memorial Award for social justice. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये मिला है अनिल प्रकाश जोशी को। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? देखिए जो मदर टेरेसा थी वे क्या करती थी? प्रकाश फैलाती थी, ठीक है। तो इसे हम ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who won digital innovation of year award. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है ओपी जिंदल वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ने। Next question is who won Time magazine 2021 athlete of the year. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है साइमन बाइल्स ने। तो अगर पूछा जाएगा टाइम मैगजीन का पर्सन ऑफ the year, तो वे मैंने आपको पहले करवाया था, तो वे जीता है एलॉन मस्क ने। और जो अब एथलीट ऑफ the year है वह किसने जीता है? तो वे जीता है आपका साइमन बाइल्स ने। Next question is who won young geospatial scientist award. तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है रोपेश गोयल ने। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? देखिए जो यंग साइंटिस्ट होते हैं वह बिल्कुल रोते नहीं हैं, यहाँ पे रो है ना, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who won seventh doctor M S Swaminathan award for 2017-19। तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है वी प्रवीण राव ने। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो इसे आप याद कर सकते हैं, जो स्वामी होते हैं ये क्या देते हैं? अपनी राय देते हैं, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं जो स्वामी होते हैं ये क्या करते हैं? अपने परा मतलब भाई को अपने क्या देते हैं? राय देते हैं। Question number 34 is who won best film at six BRICS film festival award 2021। तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है, इसका रहेगा option C both A and B. तो ए है आपकी बराकत और सेकंड है the sun move the sun above me never sets. तो ये है आपकी साउथ अफ्रीकन मूवी और ये है आपकी रशियन मूवी। तो इसका आंसर रहेगा option C.
Next question is who won International Press Institute India Award for Excellence in Journalism 2021? तो ये किसने जीता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका option D, that is all of the above. मतलब ऑप्शन ए, बी और सी, इन तीनों ने ये अवार्ड जीता है। Next question is who won most friendly state for film shooting at fifty second International Film Festival? जो कि ये आपका फिल्म फेस्टिवल हुआ था, ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था गोवा में, ठीक है। अब इन्होंने पूछा है कि किसने जीता है most friendly state for film shooting, तो वे जीता है यूपी ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यूपी ने आपका वाटर अवार्ड भी जीता था और इन्होंने आपका most friendly state for film shooting award भी जीता है, ठीक है। Next question is who won Tata Literature Live Lifetime Achievement Award? तो ये जीता है अनीता देसाई ने। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? तो इसे हम याद कर सकते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, हमें अपने यहाँ से आप लेंगे देश, हमें अपने देश में लाइफ टाइम जीना चाहिए, ठीक है।
Next question is who won the Poet Laureate Award for 2021? तो ये किसने जीता है? तो ये जीता है, इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए आदिल। तो इसे हम कैसे याद रखेंगे? देखिए जो पोएट होते हैं ये बहुत अच्छी पोएम्स लिखते हैं, इनकी इतनी अच्छी पोएम्स होती है कि हमारा इनके ऊपर दिल ही आ जाता है इनकी पोएम्स के ऊपर। तो आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं। Next question is who was conferred with Kirti Chakra? तो ये किन्होंने, किनको मिला है? तो ये मिला है सापर प्रकाश यादव को। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए। तो कीर्ति से आप प्रकाश इन्हें एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who was conferred with Vir Chakra? तो किन्हें मिला है ये? तो ये मिला है ग्रुप कैप्टन अभिनंदन वर्धमान को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B. Next question is who won 2021 National Book Award in fiction category? तो फिक्शन कैटेगरी की बात करें तो इसको ये मिला है जैसन मोट को। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं जैसन मोट को? तो आप करेंगे, अच्छा इसके आगे ना क्वेश्चन आएगा कि national award in non fiction category. तो फिक्शन कैटेगरी में मिला है जैसन मोट को। तो इसे आप याद रख सकते हैं कि जो सन होते हैं उन्हें पेरेंट्स क्या कहते हैं, हर चीज़ को फिक्स करो, खुद से सीखो कैसी चीज़ों को फिक्स किया जाता है। लेकिन जब हम बात करेंगे नॉन फिक्शन की तो ये मिला है किसे? टिया माइल्स को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option D. Next question is who won ASSOCHAM award for best digital financial service? तो किन्हें मिला है? तो ये मिला है केवीजी बैंक को। तो एसो, एसोचैम की फुल फॉर्म क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि ये मैं आपको पहले बहुत बार बचा, बता चुकी हूँ, तो इस बार आप कमेंट बॉक्स में इसकी फुल फॉर्म बताएंगे। Next question is who won Who won Basavashree award 2021? तो ये किन्हें मिला है? तो ये मिला है पुनीत राजकुमार को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next question is who won 2022 Joseph Cushman award? तो ये किन्होंने जीता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका option A, that is doctor Rajeev Nigam. तो बेसिकली अभी इन्हें नॉमिनेट किया गया है, मतलब सिलेक्ट किया गया है, ठीक है, इस अवार्ड के लिए। लेकिन इन्हें ये अवार्ड ये कब रिसीव करेंगे? तो ये रिसीव करेंगे दिसंबर में, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा सेलेक्टेड। तो जो ये हम इसे कैसे एसोसिएट कर सकते हैं? तो इसे आप एसोसिएट कर सकते हैं यहाँ पे ना कुश, कुश को आप रखते हैं खुश, तो ठीक है। और यहाँ पे है गम, तो ये इंसान को बिल्कुल भी गम नहीं था, तो इसलिए इन्हें इस अवार्ड के लिए चूज़ कर दिया गया है। तो आप इसे एसोसिएट कर ऐसे याद रख सकते हैं। तो बेसिकली जो ये आपका जोसेफ कुशमैन अवार्ड दिया जाता है तो ये रिसर्च की फील्ड में दिया जाता है, ठीक है। Now moving to next question, who won Dada Saheb Phalke award? तो इस बार जो 2021 का मिला है ये मिला है रजनीकांत को। तो इसका आंसर रहेगा आपका option C. Next question is who won Satyajit Ray lifetime achievement award? तो ये किन्हें मिला है? तो ये मिला है मार्टिन स्कॉर्सेस और इस्तवन सजापो को। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो देखिए यहाँ से लेंगे आप सत्य, जो इंसान सत्य बोलता है उसे बिल्कुल मार नहीं पड़ती और दूसरा और उसे बिल्कुल भी सज़ा नहीं दी जाती। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who won European Union's Sakharov prize? तो ये किनको मिला है? तो ये मिला है अलेक्सी नवेल्नी को। तो इसे हम कैसे याद रख सकते हैं? तो देखिए यहाँ पे है सखा, सखा मतलब फ्रेंड। तो हम क्या करते हैं, नव, नव मतलब न्यू। तो कुछ लोगों की, कुछ लोगों को क्या होता है, न्यू न्यू फ्रेंड्स बनाने का बड़ा शौक होता है। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next question is who won peace prize of German book trade 2021? तो ये किन्होंने जीता है? तो ये जीता है सित्सी। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तो यहाँ पे हमारा ये आज का सेशन ख़त्म होता है। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.